तो इस वीडियो में हम जानेंगे टाटा ने टीजर में क्या-क्या रिविल किया है तो लुक में तो ये पहले से जादा आइडेंटिकल लग रहा है और इसमें न्यू सेंटर कंसोल देखने को मिल रहा है एडिशनल फीचर की बात करें तो इसमें इलेक्ट्रोनिक पार्किंग ब्रेक, ESP, 4-wheel disc brakes, cold front seats, cruise control and air purifier देखने को मिलेगा और साथ ही selectable regeneration mode भी मिल जाएगा निवनेक्सवन EVMAX में चार्जिंग पावर को डबल कर दिया गया है जहाँ पहले सिर्फ 3.3 किलोवाट का AC charger होता था वहीं अब powerful 6.6 किलोवाट का AC charger कर दिया गया है टाटा अपने most famous electric SUV को और ज़्यादा powerful बना दिया है निवनेक्सवन EVMAX 136 horsepower जनरेट करने वाला है तो current model से EVMAX में 9 horsepower आपको ज़्यादा मिलने वाला है एंड range की बात करें तो इसमें 400 km का range expect किया जा रहा है टाटा अपने Nexon EVMAX को और ज़्यादा premium तो कर दिया है बट ये budget friendly ही रहने वाला है एंड price की बात करें तो obviously इसमें थोड़ा बहुत difference होने वाला है एंड इसका officially pricing 11 माई को announce किया जाएगा